आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra में। गाइस देखिए, आज ये हम फटा हुआ दूध जो आप लोग फेंक देते हैं, वेस्ट दूध होता है, उनसे इतनी टेस्टी सी मिठाई बनाकर लाए हैं जो कि आप देखकर बहुत खुश होने वाले हैं। कोई विश्वास नहीं करेगा कि ये वेस्ट फटे हुए दूध से है। तो देखिए गाइस, ये देखिए हम आपको एक laddu तोड़कर भी दिखा रहे हैं। ये देखिए छोटू सा laddu तोड़कर देखिए कितना दानेदार और कितना यम्मी laddu बना है। ये कोई बिल्कुल देखकर नहीं कह सकता है कि ये फटे हुए दूध से है। तो चलिए देखते हैं कि ये हमने कैसे बनाए हैं ये laddu. तो देखिए वीडियो।
हेलो एवरीवन, हम Chhaya mishra आप सबका स्वागत करते हैं अपने चैनल Chhaya mishra में। तो चलिए देखते हैं आज की हमारी रेसिपी कि आज हम आप लोगों के लिए क्या लाए हैं। तो चलते हैं किचन की।
देखिए अक्सर कर घरों में दूध रखा होता है, बट थोड़ा सा ध्यान से अगर उतर जाता है तो इस समय गर्मियां हैं, दूध हमारा खराब हो जाता है। ये देखिए इस तरह से फट जाता है। हमने चेक कर देखा, इसमें स्मेल कोई नहीं आ रही है, बिल्कुल अच्छा दूध है और सिर्फ फट गया। तो पहला तो है आप पनीर बना सकते हैं, ठीक है। और अगर पनीर ना बनाने का मन हो फिर क्या बनाएं, तो चलिए इस दूध से, इस फटे हुए दूध से आज हम बनाएंगे पनीर के laddu. तो देखिए इसको अब हम पकाएंगे, तो बिल्कुल गाढ़ा होने तक पकाएंगे, बिल्कुल ठीक हो जाए, जो इसका ये पानी है ये भी जल जाए इसमें, ठीक है। तो इतना इसको हमें पकाना है। तो चलिए पका लेते हैं इसको, फिर मिलते हैं। और एक बात गाइस, चलाते चलाते पकाना है, इससे हमारा जो दूध फटा हुआ है, वेस्ट है, वो वेस्ट भी नहीं जाएगा और अच्छा सा इंटरेस्टिंग सा कोई डिश बन जाएगी। तो चलिए बनाते हैं। गाइस पकते पकते ये इस तरह से हो गया है, ठीक है। तो अब इसमें हम डालेंगे चीनी अपनी। तो हम 4 स्पून ऐड करेंगे, 1 2 3 और ये 4। तो 4 स्पून हमने चीनी ऐड कर दी है। आप अपना मीठा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो अब इसको भी हम अच्छे से इसी में पका लेंगे, जैसे कि ये चीनी भी इसी में मिल जाए, ठीक है। तो इसको करते हैं। ये देखिएगा इसी टाइम पर हम थोड़ा सा नारियल हाफ कटोरी ऐड करेंगे इसमें। आप अगर स्किप करना चाहें तो आप स्किप कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हमने थोड़ा सा ऐड कर दिया जिससे कि स्वाद थोड़ा सा अच्छा सा हो जाए हमारे इसका। और इसको ऐसे मसलते हुए हम अच्छे से इसको सुखाएंगे, ठीक है, इस तरह से, जिससे कि इसकी बड़ी बड़ी जो गुठलियां हैं वो हमारी हट जाए, ठीक है। ये देखिएगा हमने पोटैटो मैशर ले लिया है, इससे ऐसे ऐसे करके हम इसको, इसकी गुठलियां को तोड़ देंगे, ठीक है, इस तरह से। तो इससे हमारा एकदम बढ़िया सा बन जाएगा। तो इस तरह से तोड़ते हैं, ठीक है। अब देखिएगा इसको अच्छे से पका लेंगे, जिससे कि इसका जितना भी मॉइस्चर है वो उड़ जाए हमारा, ठीक है। तो हमें laddu बनाने में थोड़ी सी आसानी होगी, ठीक, इस तरह से। ये देखिएगा डो की तरह हो गया, तो इसको अच्छा से भून लेंगे, ठीक है, इस तरह से।
अब इसमें नारियल कम या थोड़ा सा ज्यादा कर सकते हैं और मीठा अपने हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए गाइस हो चुका है, ठीक है, सूख चुका है। और ये हमने 4 से 5 इलायची ले ली है, इसको भी हमने ऐड कर दिया है और फ्लेम को बंद कर दिया है, ठीक है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, देखिए इसी पोटैटो मैशर से इसको हम मैश करेंगे, जिससे कि थोड़ा सा इसका जो थोड़ा सा स्मूथ बैटर बन जाए, हमको मिल जाए। देखो गाइस, अगर आपको लॉन्च की तरह मिठाई चाहिए, बर्फी यानी चाहिए, तो आप इसी तरह से जमा दीजिए, ठीक है, तो ये बर्फी बन जाएगी। मगर हमें चाहिए laddu, तो हम इसको ऐसे थोड़ा सा और करेंगे और ठंडा कर लेंगे, ठीक है। ठंडा करने के बाद में हम इसको बहुत ठंडा भी नहीं करना है, बस इतना ठंडा हो जाए कि हम हाथ से इसको टच कर सकें। तो इसको ऐसे ही से मैश करेंगे और फिर इसके laddu बनाएंगे। ये देखिएगा इस ठंडा हो चुका है, तो बस इस तरह से करके हमको छोटे छोटे से, या जिस साइज के आप खाएं बनाएं आपको अच्छे लगे उस साइज के हमें laddu बना लेने हैं। तो इसी तरह साइज के हम बनाते हैं laddu सारे। तो देख लीजिए अच्छे से बन रहे हैं। ये देखिएगा इस हमारे laddu, ये कोई कह सकता है इनको देखकर कि ये फटे हुए दूध से बने हुए हैं। तो देखिए कितना यम्मी और कितना टेस्टी है और एकदम दानेदार, खाने से पता चलेगा कि ये दानेदार एकदम laddu बने हुए हैं। तो आज की हमारी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।